हेलो दोस्तों, welcome to GK with Prince. सामान्य ज्ञान के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज का हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य अंतर्राष्ट्रीय स्थल सीमा साझा नहीं करता है? तो इसका ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए जम्मू तथा Kashmir, option B Uttar Pradesh, option C Bihar एवं ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। तो इसका सही ऑप्शन है option number D Madhya Pradesh. Bharat का कौन सा राज्य अंतर्राष्ट्रीय थल सीमा साझा नहीं करता है? तो मध्य प्रदेश जो है ये अंतर्राष्ट्रीय थल सीमा यानी जमीन के रास्ते से जो है सीमा साझा नहीं करता है मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है हमारा, नियमगिरी पहाड़ी किस राज्य के कालाहांडी जिले में स्थित है? नियमगिरी नियामगिरी पहाड़ी किस राज्य के कालाहांडी जिले में स्थित है? तो ऑप्शन है हमारा option number A Orissa, option B है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन सी है पंजाब एवं ऑप्शन डी केरल। तो इसका सही ऑप्शन है option number A Orissa. Niyamgiri पहाड़ी जो है किस राज्य के कालाहांडी जिले में स्थित है? तो ये उड़ीसा के कालाहांडी जिले में स्थित है नियामगिरी पहाड़ी। तो आप हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए है महादेव पहाड़िया मैकाल पहाड़ी के पश्चिम में है, ऑप्शन बी है महादेव पहाड़िया कर्नाटक पठार का हिस्सा है, ऑप्शन सी है महादेव पहाड़ियों में छोटा नागपुर पठार के पूर्व में है महादेव पहाड़िया, ऑप्शन डी है महादेव पहाड़ियाँ अरावली पर्वत श्रेणी का हिस्सा है। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए महादेव पहाड़ियाँ जो है ये मैकाल पहाड़ी के पश्चिम में है। महादेव महादेव पहाड़ियाँ जो है ये मैकाल पहाड़ियों के पश्चिम में स्थित हैं मैकाल पहाड़ियाँ। हमारा अगला प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए है Andhra Pradesh, option B Maharashtra, option C है तमिलनाडु एवं ऑप्शन डी गुजरात। तो इसका सही ऑप्शन है option number D Gujarat. Gujarat जो है इस राज्य की जो है तटरेखा सबसे लंबी है, गुजरात की तटरेखा सबसे लंबी है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस पर्वतीय स्थल के नाम का अर्थ वज्रपात स्थल है? निम्नलिखित में से किस पर्वतीय स्थल के अर्थ का नाम वज्रपात है? तो ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए है गंगटोक, ऑप्शन बी है शिलोंग, ऑप्शन सी है उटकमंड एवं ऑप्शन डी है दार्जिलिंग। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी दार्जिलिंग। निम्नलिखित में से किस पर्वतीय स्थल के नाम का अर्थ वज्रपात होता है? तो दार्जिलिंग का अर्थ जो है ये वज्रपात होता है। दार्जिलिंग का जो अर्थ है ये वज्रपात होता है। अगला प्रश्न है हमारा, भारत में ज्वालामुखी विस्फोटों से निम्नलिखित में से क्या बना? भारत में ज्वालामुखी विस्फोटों से निम्नलिखित में से क्या बना? ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए दक्षिण पठार, ऑप्शन बी लक्षद्वीप द्वीप समूह, ऑप्शन सी है पश्चिमी घाट एवं ऑप्शन डी हिमालय। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए दक्षिणी पठार।
भारत में ज्वालामुखी विस्फोटों में से निम्नलिखित में से क्या बना? तो ये दक्षिणी पठार बना। भारत में ज्वालामुखी के विस्फोटों के कारण जो है पश्चिमी दक्षिण पठार बना है। अगला प्रश्न है हमारा, वह पठार कौन सा है जिसमें पश्चिम और पूर्व दोनों ओर बहने वाली जल निकासी प्रणाली है? वह पठार कौन सा है जिसमें पश्चिम और पूर्व दोनों ओर बहने वाली जल निकास प्रणाली है? ऑप्शन है हमारा, ऑप्शन नंबर ए है मालवा, ऑप्शन बी है छोटा नागपुर, ऑप्शन सी है रांची एवं ऑप्शन डी है हजारीबाग। तो इसका सही ऑप्शन है option number A Malwa. Malwa जो है, मालवा में जो है पश्चिम और पूर्व दोनों ओर बहने वाली जल निकास प्रणाली थी मालवा में। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस शहर में विश्व का दूसरा सबसे लंबा समुद्र समुद्री तट स्थित है? निम्नलिखित में से किस शहर में विश्व का दूसरा सबसे लंबा समुद्री तट है? ऑप्शन है हमारा option number A Mumbai, option B है कोलकाता, ऑप्शन सी है पुदुचेरी एवं ऑप्शन डी है चेन्नई। तो इसका सही ऑप्शन है option number D Chennai. Chennai में जो है, चेन्नई शहर में जो है विश्व का दूसरा सबसे लंबा समुद्री तट स्थित है चेन्नई में। अगला प्रश्न है हमारा हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से राज्य आपस में मिलकर सात बहनों या सेवन स्टेट के नाम से जाने जाते हैं? ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए है त्रिपुरा, मेघालय, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर एवं मिजोरम। हमारा अगला प्रश्न है बी है सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर एवं मिजोरम। सी है सिक्किम, पश्चिम बंगाल, मेघालय, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा। अगला प्रश्न, अगला हमारा ऑप्शन है डी ऑप्शन है त्रिपुरा, मेघालय, असम, उड़ीसा, सिक्किम, मणिपुर एवं मिजोरम। तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है option number A Tripura, Meghalaya, Assam, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur एवं मिजोरम जो है ये जो है आपस में मिलकर सात बहनों या सेवन स्टेट के नाम से जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, कर्क रेखा निम्न में से कौन से भारतीय राज्यों से होकर गुजरती है? कर्क रेखा निम्न में से कौन से भारतीय राज्यों से होकर गुजरती है? ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए है बिहार, पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ऑप्शन नंबर सी है हमारा गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ऑप्शन नंबर डी है मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड और पश्चिम बंगाल। तो इसका सही ऑप्शन है option number C Gujarat, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Jharkhand, Paschim Bengal, Tripura और मिजोरम। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में कुछ अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।